नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ GK section junior engineer mechanical का, और जिसका पोस्ट कोड था 825, 825। तो JE Mechanical post code 825, post code 825। और ये जो एग्ज़ाम हुआ था ये हुआ था 10 अप्रैल 2021 को। तो आप यहाँ पे मत देखना, यहाँ पे लिखा है 11 अप्रैल, तो एग्ज़ाम हुआ था 10 अप्रैल 2021 को। तो जितने मैं आपको आंसर बताऊंगा ये आंसर होंगे प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग। तो ये है इसकी आंसर की junior engineer mechanical post code 825 series D, और ये जो एग्ज़ाम हुआ है 10 अप्रैल 2021 को। तो देख सकते हैं आप इसकी आंसर की को। तो चलिए शुरू करते हैं इसका gk section. तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which district of Himachal Pradesh has highest number of gram panchayats. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में ग्राम पंचायतों की संख्या सबसे अधिक है? तो इसका जो आंसर है option B Kangra. Next question है 37, first, first recipient of doctor Y S Parmar award in Himachali सांस्कृतिक लिटरेचर वाज। तो हिमाचली सांस्कृतिक साहित्य में डॉक्टर वाई एस परमार पुस्तक, डॉक्टर वाई एस परमार पुरस्कार के प्रथम प्राप्त कर, प्राप्तकर्ता कौन थे? तो 37 का है option A Mian Govardhan Singh. Next question है 38, famous Naina Devi temple is located in which district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में प्रसिद्ध नैना देवी मंदिर स्थित है? तो 38 का है ऑप्शन डी बिलासपुर। तो काफ़ी बार पूछा जाता है कि नैना देवी की पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं, तो बिलासपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39, Tundah wildlife sanctuary is located in which tehsil of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के किस तहसील में टुंडा वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? तो 39 का आंसर दिया गया है option A Bharmour. Next question है 40, Sangla valley is located in which district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सांगला घाटी स्थित है? तो 40 का आएगा option A Kinnaur. Next question है 41, Dashahar lake is located in which district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दशहर झील स्थित है? तो 41 का है ऑप्शन बी कुल्लू। तो दशहर झील से आप जा सकते हैं, जैसे कुल्लू का दशहरा भी फेमस है, तो दशहर झील कहाँ पे? कुल्लू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 42, Ladarcha fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लदारचा मेला मनाया जाता है? तो 42 का आएगा option C Lahaul Spiti. Next question है क्वेश्चन नंबर 43, तो famous personality Satyadev Bushehri belong to which district of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के किस जिले से प्रसिद्ध व्यक्तित्व सत्यदेव बुशहरी संबंधित है? 43 का है option A Shimla.
नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, तो सुकेत राजसी राज्य के संस्थापक कौन थे? तो Suket princely state was founded by, forty four का दिया गया है answer option D none of these. तो इसका जो आंसर आएगा option D none of these. तो एक्चुअली में इसका आंसर है वीरसेन। तो सुकेत राजसी राज्य के संस्थापक कौन थे? वीरसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है फोर्टी फाइव, किस दिल्ली सुल्तान ने सिरमौर राजसी राज्य को नियंत्रण में लिया और अपने सहायक के रूप में बनाया? तो फोर्टी फाइव का आंसर आएगा option C Firoz Shah Tughlaq. Next question है फोर्टी सिक्स, तो क्वेश्चन है शिमला में किस वर्ष यूनाइटेड सर्विस क्लब यानी कि यूएस क्लब की स्थापना हुई थी? तो United Service Club, United Service Club US Club was founded at, at Shimla in which year? तो फोर्टी सिक्स का आंसर है ऑप्शन बी 1844। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty seven, who was the first Lokayukta of Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश के सर्वप्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो फोर्टी सेवन का आंसर दिया गया है option D justice T V R Tatachari. Next question है forty eight, which is the executing agency of Kilad hydro electric project? तो किलाड़ पन विद्युत परियोजना की क्रियात्मक एजेंसी कौन सी है? तो फोर्टी एट का आंसर है option A Himachal Pradesh state electricity board. तो कई बार पूछा जाता है कि किलाड़ कहाँ पे है, तो किस जिले में है किलाड़? चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर state institute of hotel management catering technology and applied nutrition स्थित है? तो state institute of hotel management catering technology and applied nutrition is located at which place in Himachal Pradesh? 49 का है ऑप्शन सी ससन। कहाँ पे है? ससन में, जो कि कहाँ पे? हमीरपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लोक नृत्य माला यानी कि गारलैंड किया जाता है? तो Mala folk dance is performed in which district of Himachal Pradesh? तो 50 का आंसर है option A Kinnaur. Next question है 51, तो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है, किस देश ने अभी हाल ही में विवादास्पद 20वें संविधान संशोधन को पारित किया? तो which country has recently passed a controversial twentieth constitution amendment? तो 51 का आंसर है option D Sri Lanka. Next question है 52, तो government e market place portal अभी हाल ही में किस पोर्टल के साथ एकीकृत हुआ है? 52 का आंसर है option C central public procurement portal. Next question 53, तो which country has recently given complete approval for using antiviral drug remdesivir to treat COVID nineteen? तो किस देश ने अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के उपचार के लिए एंटीवायर, एंटीवायरल ड्रग रेमडिस, रेमडेसिविर के उपयोग के लिए पूरी तरह से स्वीकृति दी है? तो रेमडेसिविर के उपयोग के लिए पूरी तरह स्वीकृति किसने दी है? आ, 53 का है ऑप्शन बी यूएसए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेट ग्लोबल एयर 2020 रिपोर्ट के अनुसार 2020-2019 में सबसे अधिक वायु प्रदूषक प्रति त्यागता रिकॉर्ड वाला देश था। तो 54 का आंसर है ऑप्शन सी भारत। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has recently implemented smart smart black board scheme in 80,000 government school. तो किस राज्य ने अभी हाल ही में 80,000 सरकारी स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड स्कीम को कार्यान्वित किया है? तो किसने किया है? तो 55 का जो आंसर है option B Tamil Nadu. Next question जो है रीजनिंग के क्वेश्चन है, तो मैं आपको इसके आंसर बता देता हूँ, आप इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 56 का आंसर है option number A. Next question, question number 57, तो इसका जो आंसर है option B. Next question, question number 58, 58 का आंसर है ऑप्शन बी। और नेक्स्ट क्वेश्चन 59, तो क्वेश्चन नंबर 59 का जो आंसर आएगा वो आएगा option B. Next question, question number 60, 60 का आंसर दिया गया है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक काल की सभ्यता के बारे में कौन सूचना प्रदान करता है? तो which provides information about the civilization of early Vedic age. 61 का आंसर दिया गया है option A Rigveda. Next question 62, तो Buddhism made an important impact on which societies. तो किस समाज पर बौद्धित्व का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा? 62 का आंसर है ऑप्शन डी स्त्रियों और शूद्रों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, तो क्वेश्चन है किन खदानों से प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया गया था? The famous Kohinoor diamond was produced from which mines. 63 का आंसर आएगा option number D Golconda. Next question 64, तो क्वेश्चन है what do you mean by Mughal jagir. तो मुगल जागीर से आप क्या समझते हो? 64 का आंसर है ऑप्शन ए अधिकारी को राजस्व संग्रह करने का अधिकार देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है 65, तो what did the Hunter commission appointed by the viceroy probe. Viceroy द्वारा किस घटना की जांच के लिए हंटर कमीशन जो है नियुक्त की गई थी? तो 65 का जो आंसर है ऑप्शन ऑप्शन सी जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which was not a member of drafting committee of constitution. तो कौन संविधान की प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? तो 66 का आंसर आएगा, ऑप्शन दिया है इसका answer option B doctor Rajendra Prasad, option number B. तो फ्रेंड्स इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम का लिंक दिया है, तो आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहाँ भी आपको पीडीएफ जो है मिल जाएगी। और फ्रेंड जैसा कि आपको पता है कि आंसर की में एक या दो क्वेश्चन गलत होते हैं, तो अगर आपको लगता है कोई क्वेश्चन गलत है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो जो क्वेश्चन गलत होगा उसको हम नेक्स्ट वीडियो में सही कर देंगे, तो डिस्कस कर लेंगे उसको नेक्स्ट वीडियो में भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, who मूलभूत अधिकार को लागू करने वाला अभिभावक है? तो who is the custodian of the implementation of the fundamental right? तो 67 का जो आंसर है option D, both A and B, high court and supreme court. Next question है 68, in which year house of people was named as Lok Sabha? तो किस वर्ष में हाउस ऑफ पीपल को लोकसभा नाम दिया गया था? 68 का है option C 1954। Next question geography question, how much part of earth land surface is desert? तो पृथ्वी की भूसतह का कितना भाग जो है मरुस्थल है? तो कितने भाग पे मरुस्थल है? 69 का आंसर दिया गया है ऑप्शन बी 1/3 पे। नेक्स्ट क्वेश्चन 70, प्रस्वेदन उत्पन्न होता है। तो 70 का आंसर दिया गया है ऑप्शन बी गर्म, नम और वायु स्थिति में। नेक्स्ट क्वेश्चन 71, तो on which date does India experience the shortest day? Bharat में सबसे छोटा दिन किस दिनांक को अनुभव होता है? 71 का है option B, option sorry option A 22 दिसंबर को। और आपके लिए क्वेश्चन है कि सबसे बड़ा दिन हम, सबसे बड़ा जो दिन है भारत में किस दिन को, किस दिनांक को अनुभव होता है? तो कौन सी डेट को सबसे बड़ा दिन होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है विच रिवर्स फॉर्म्स एस्चुरी? तो कौन सी नदी ज्वारमुख, आ, ज्वार नदमुख बनाती है? तो जो नदियां पश्चिम की ओर बहती हैं तो वो क्या करती हैं, एस्चुरी का निर्माण करती हैं। तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन डी नर्मदा। तो आपको लगभग 4-5 नदियां जो याद रखनी है, जैसे महानदी, गो-, आ, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी। तो ये चारों क्या हैं, पूर्व की ओर बहती हैं। और दो नदियां आपको याद रखनी है, नर्मदा और ताप्ती, जो पश्चिम की तरफ बहती हैं और एस्चुरी का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, तो which canal is located in West Bengal? Paschim Bengal में कौन सी नहर स्थित है? 73 का है ऑप्शन सी, आ, ईडन नहर, ईडन कैनाल। तो जो ये ईडन कैनाल है, ईडन नहर है, ये दामोदर रिवर वैली प्रोजेक्ट का हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 74, व्यवसाय कार्य में सामान्य डाउनटर्न के कारण बेरोजगारी बढ़ती है, जो क्या कहलाती है? तो 74 का जो आंसर दिया गया है इसमें आंसर की में ऑप्शन सी चक्रीय बेरोजगारी। नेक्स्ट क्वेश्चन जनरल साइंस के, which is necessary for blood clotting in humans? तो मानव में रक्त थक्का बनाने के लिए क्या आवश्यक है? तो 75 का आंसर दिया गया है option B vitamin K. Next question है 76, तो water should, water should not be use to extinguish fire caused by electricity because. तो जो विद्युत के कारण आग लगती है, इलेक्ट्रिसिटी के कारण जो आग लगती है, उसको बुझाने के लिए पानी का प्रयोग क्यों नहीं करना चाहिए? तो 76 का जो आंसर है option A, it may cause electrocution. Electrocution के कारण it may cause electrocution.
नेक्स्ट क्वेश्चन है तो 76 का जो आंसर है option A, it may cause electro electrocution. तो होता क्या है कि जो वाटर है वो water is a good conductor of electricity. तो अगर हम वाटर को इलेक्ट्रिक फायर में फेंकेंगे तो वाटर जो क्या कर सकता है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है, कर नहीं सकता, कर सक, कर देगा। और जो इलेक्ट जो आप आग पे पानी फेंक रहा होगा उसको क्या लगेगा, इलेक्ट्रिक शॉक। तो which is found in vinegar, which acid is found in vinegar, तो इसका जो आंसर आएगा option D none of these. तो विनेगर में होता है एसिटिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है 78, तो एंटोनिम ऑफ फ्रेल्टी इज. तो फ्रेंड्स फ्रेल्टी का जो मीनिंग होता है वो होता है दोष। तो इसका जो एंटोनिम आएगा वो आएगा स्ट्रेंथ। तो स्ट्रेंथ तो जैसे आता है कि किस या किसी में ये दोष है तो उसकी स्ट्रेंथ क्या है फिर, तो इसका जो फ्रेल्टी का आएगा एंटोनिम वो स्ट्रेंथ आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one word substitution for a word no longer in use. तो इसका जो आंसर है option C obsolete. Next question है क्वेश्चन नंबर 80। तो एटी, 80 में है she takes after her grandfather, she has blue eyes. Next question 81, meaning of the idiom to play fast and loose is. तो 81 का आंसर दिया गया है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सप्तग्रह में समास कौन सा है? तो 82 का आंसर आएगा ऑप्शन ए द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन 83, शक्ति में प्रत्यय क्या है? तो इसका आंसर दिया गया है ऑप्शन डी ती। नेक्स्ट क्वेश्चन 84, तो अपमान का पर्यायवाची क्या है? तो 84 का आंसर है ऑप्शन ए अवमानना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, धरती पर रहना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो 85 का जो आंसर है ऑप्शन ए अभिमान ना करना। तो फ्रेंड्स ये था gk section JE Mechanical post code code 825। तो फ्रेंड्स इसकी आपको पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ ही में आप इसकी पीडीएफ को telegram channel से भी डाउनलोड कर सकते हैं।